नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel BCS basic physics में। आज के इस वीडियो से हम कक्षा बारह भौतिक विज्ञान बोर्ड एग्जाम 2022 को ध्यान में रखते हुए महत्वपूर्ण प्रश्नों की सीरीज प्रारंभ करने जा रहे हैं। इस सीरीज में हमने ऑब्जेक्टिव टाइप के questions, short answer type, numerical type के क्वेश्चंस का संकलन किया है। ये जो क्वेश्चंस हैं वो हमने गत वर्षों के बोर्ड एग्जाम के प्रश्न पत्रों से, मॉडल प्रश्न पत्र से तथा ncert के पाठ्यक्रम को ध्यान में रखते हुए तैयार किया है। विद्यार्थियों, हमें उम्मीद नहीं बल्कि 100% भरोसा है कि इस सीरीज में से आपको अधिक से अधिक प्रश्न मिलेंगे या इसी प्रकार के पैटर्न पर आधारित प्रश्न आप, पत्र आपको बोर्ड एग्जाम के प्रश्न पत्र में मिलने वाले हैं। विद्यार्थियों, rbse के पाठ्यक्रम में नौ चैप्टर सिलेबस में रहे हैं। आज से हम पहला चैप्टर विद्युत आवेश एवं क्षेत्र प्रारंभ करने जा रहे हैं। विद्यार्थियों, यदि आप हमारे youtube channel पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन भी दबा दीजिए। इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ में, क्लासमेट्स के साथ में अधिक से अधिक शेयर करें ताकि सभी स्टूडेंट्स को अधिक से अधिक लाभ मिल सके। अब मैं इस वीडियो को स्टार्ट करता हूं। सबसे पहले हम लेते हैं पहला प्रश्न। दो आवेशों के मध्य बल कैपिटल एफ है, यदि उनके मध्य की दूरी को तीन गुणा कर दी जाए तब आवेशों के मध्य बल क्या होगा। एक बार क्वेश्चन को समझ लीजिए कि हमारे पास में दो बल हैं, सॉरी दो आवेश हैं जिनके मध्य लगने वाले बल का फॉर्मूला ये होता है K Q one Q two upon R square. अब हमें इस क्वेश्चन में कहा गया है कि दोनों आवेशों के मध्य की दूरी को यदि आप तीन गुणा कर दें, पहले जो दूरी थी वो आर है, अब जो नई डिस्टेंस है वो आर डैश जो कि तीन गुणा आर के बराबर है। तब हमें पूछा गया है कि नया जो बल है वो कितना होगा। तो नया जो बल है के क्यू वन क्यू टू बट्टे में आर डैश के स्क्वायर के बराबर होगा। तो यहाँ से Q one Q two upon R dash, R dash का जो मान है वो है थ्री आर, थ्री आर का जब स्क्वायर करेंगे तो हमारे पास में आ जाएगा नौ आर स्क्वायर। तो K Q one Q two upon R square इसके स्थान पर हम पुट कर सकते हैं ये एफ, देन एफ अपॉन में नाइन आ जाएगा। तो इस क्वेश्चन का जो सॉल्यूशन है वो होगा एफ बट्टे में नौ।
दूसरा क्वेश्चन देखिए कि एक घन के अंदर प्लस माइनस क्यू आवेशों वाले दो द्विध्रुव एक दूसरे के लंबवत रखे हैं तो घन से निर्गत कुल विद्युत फ्लक्स का मान क्या होगा? हमारे पास में इस तरीके से एक घन है और उस घन के अंदर दो विद्युत द्विध्रुव रखे हुए हैं, एक दूसरे के लंबवत रखे हुए हैं। यहाँ पर plus Q charge, minus Q, plus Q, minus Q एक दूसरे के लंबवत रखे हुए हैं। तो इस घन से निर्गत विद्युत फ्लक्स की वैल्यू फाइंड आउट करने के लिए हम गाउस के नियम का उपयोग करेंगे, जो कि समेशन क्यू अपॉन में एप्सिलॉन नॉट के बराबर होता है। समेशन क्यू है बंद पृष्ठ में उपस्थित कुल आवेश, तो बंद पृष्ठ में उपस्थित कुल आवेश plus Q minus Q plus Q minus Q, तो जो कुल आवेश है वो जीरो हो गया। तत्पश्चात जो विद्युत फ्लक्स है वो भी जीरो हो जाएगा, शून्य हो जाएगा। तो इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन है विद्युत फ्लक्स का मान है शून्य। अगले प्रश्न को देखिए। अगले प्रश्न में हमें एक इलेक्ट्रॉन व एक प्रोटॉन एक एंगस्ट्रॉम की दूरी पर स्थित हैं, तो निकाय का द्विध्रुव आघूर्ण पूछा है। एक इलेक्ट्रॉन है, एक प्रोटॉन है, दोनों के बीच की जो डिस्टेंस है उसको हम टू ए से लिखते हैं, जो कि हमें एक एंगस्ट्रॉम दे रखी है। एक यहाँ पर इलेक्ट्रॉन है, एक प्रोटॉन है, दोनों पर आवेश समान होता है, प्रकृति विपरीत होती है, तो ये एक द्विध्रुव का निर्माण कर लेते हैं। तो यहाँ पर जो उपस्थित आवेश है उसका परिमाण एक पॉइंट छः गुणा दस की घात माइनस उन्नीस कुलाम होता है। देन विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण P इक्वल टू होता है Q into two A. Q का जो मान है वो है एक पॉइंट छः गुणा दस की घात माइनस उन्नीस, टू ए यहाँ पर है एक एंगस्ट्रॉम, और एक जो एंगस्ट्रॉम होता है वो दस की घात माइनस दस मीटर के इक्वल होता है। देन हमें क्या मिल जाएगा, कैलकुलेशन करेंगे तो P का मान मिल जाएगा एक पॉइंट छः गुणा दस की घात माइनस उन्नीस और माइनस दस, यहाँ पर दस की घात हो गई है माइनस उनतीस कुलाम इंटू मीटर। तो ये आ गया है तीसरे क्वेश्चन का सॉल्यूशन। यहाँ पर हम ऑप्शंस को गौर करके देखेंगे तो हमें मिलेगा एक पॉइंट छः गुणा दस की घात माइनस उनतीस कुलाम इंटू मीटर। विद्यार्थियों यहाँ पर ये टू ए का मान है एक एंगस्ट्रोम है, न कि ए का मान। यदि टू ए का मान आप एक एंगस्ट्रोम लेकर चलते हैं तो इसका सॉल्यूशन ये आएगा। यदि आप ए बराबर यदि एक एंगस्ट्रोम ले लेंगे तो आपका गलत आंसर में आ जाएगा, ए वाला ऑप्शन आ जाएगा। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं।
चौथा क्वेश्चन देखिए कि यदि दो आवेशों के मध्य कांच की प्लेट रख दी जाए तब उनके मध्य का विद्युत बल पूर्व की तुलना में हो जाएगा। विद्यार्थियों, दो आवेश हैं, उनके मध्य लगने वाले बल को हम K Q one Q two upon R square से लिख सकते हैं और जब दोनों आवेशों के मध्य निर्वात होता है तब इस के की वैल्यू होती है one upon four pi epsilon naught. बल का फॉर्मूला ये होगा। अब हमें ये कहा गया है कि यदि इन दोनों आवेशों के मध्य हम कांच रख दें तो कांच रख देंगे तो यहाँ पर अपसाइलन आ जाएगा। अपसाइलन के स्थान पर हम epsilon naught epsilon R put कर सकते हैं। देन जो नया बल है वो पुराने बल की तुलना में एक बट्टा अपसाइलन आर गुणा हो जाएगा। अपसाइलन आर का मान कांच के लिए एक से अधिक होता है, तत्पश्चात जो बल का मान है वो कम हो जाएगा, तो विद्युत बल पूर्व की तुलना में कम हो जाएगा। पांचवा क्वेश्चन देखिए कि एक विद्युत द्विध्रुव को समरूप विद्युत क्षेत्र में रखने पर उस पर निम्न में से कार्यरत होगा कि एक समान विद्युत क्षेत्र के अंदर किसी विद्युत द्विध्रुव को रख देंगे तो उस पर कुल बल जीरो हो जाएगा, तो उस पर लगने वाला कुल बल जीरो होगा, केवल बल आघूर्ण उसके ऊपर काम करने वाला है, तो इसमें केवल बल आघूर्ण आएगा। अगला क्वेश्चन देखिए कि एक साबुन के बुलबुले को ऋणावेशित करने पर उसकी त्रिज्या कम हो जाती है, बढ़ जाती है, अपरिवर्तित रहती है, जानकारी अपूर्ण है। तो देखिए हमारे पास में है एक साबुन का बुलबुला और जब इसको हम ऋणावेश देंगे तो इन ऋणावेशों के मध्य प्रतिकर्षण होगा और प्रतिकर्षण के कारण से इसके आकार में वृद्धि हो जाएगी, इसका आकार बढ़ जाएगा। तो एक साबुन के बुलबुले को ऋणावेशित करने पर उसकी त्रिज्या बढ़ जाती है। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। सातवां क्वेश्चन देखिए, किसी वर्ग के चारों कोनों पर समान परिमाण के सजातीय आवेश स्थित हैं। यदि किसी एक आवेश के कारण वर्ग के केंद्र पर विद्युत क्षेत्र कैपिटल ई हो तो वर्ग के केंद्र पर परिणामी विद्युत क्षेत्र की तीव्रता क्या होगी। क्वेश्चन को देख लीजिए, हमारे पास में इस तरीके से एक वर्ग दे रखा है और ये कहा गया है कि समान परिमाण वाले सजातीय आवेश मौजूद हैं। तो यहाँ पर प्लस क्यू आवेश हैं, यहाँ पर भी प्लस क्यू है, यहाँ पर भी प्लस क्यू आवेश हैं, चारों शीर्षों पर समान आवेश मौजूद हैं। इनके विकिरणों का प्रतिच्छेद बिंदु यहाँ पर मौजूद है और किसी एक आवेश के कारण से जो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता है वो कैपिटल ई है। तो इस आवेश के कारण से मैं कंसीडर कर लूँ कैपिटल ई, तो उसकी डायरेक्शन होगी इधर। इस आवेश के कारण से विद्युत क्षेत्र की तीव्रता होगी ई, उसकी डायरेक्शन इधर। इस आवेश के कारण से विद्युत क्षेत्र की डायरेक्शन होगी इधर।
जो कि ई होगी। इसी आवेश के कारण से भी कैपिटल ई होने वाली है। आप यहाँ पर इस डायग्राम को गौर करके देखिए कि इस बिंदु पर इस विकिरण के अनुदिश विद्युत क्षेत्र परिमाण में समान एक दूसरे की विपरीत दिशा में है, दोनों एक दूसरे को निरस्त कर देंगे। इसी प्रकार से ये दोनों भी परिमाण में समान एक दूसरे की विपरीत दिशा में होने के कारण से एक दूसरे को निरस्त कर देंगे तथा इनके विकिरणों के प्रतिच्छेद बिंदु पर कुल जो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता है वो शून्य होती है, जीरो प्राप्त होती है। तो इसका जो सॉल्यूशन होगा वो जीरो होगा, ए ऑप्शन होगा। आठवां प्रश्न देखिए कि एक गोले में आवेश क्यू स्थित है तथा इससे विद्युत flux Q by epsilon naught है, तो गोले की त्रिज्या आदि करने पर निर्गत विद्युत फ्लक्स का मान परिवर्तित हो जाएगा। हमारे पास में इस तरीके से एक गोला है और उस गोले के अंदर कैपिटल सॉरी स्मॉल क्यू आवेश मौजूद हैं, तो इससे रिलेटेड जो विद्युत फ्लक्स है वो है क्यू बट्टे में एप्सिलॉन नॉट. अब हमें ये कहा गया है कि यदि इस गोले की रेडियस हम आधी कर दें तो देखिए इसके विद्युत फ्लक्स पर क्या इफेक्ट पड़ेगा। तो यहाँ पर आप देखिए इसकी रेडियस जब हम आधी कर देंगे तो इसमें से गुजरने वाली विद्युत क्षेत्र रेखाओं की संख्या पर कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा, उतना ही विद्युत फ्लक्स होगा। तो नया जो विद्युत फ्लक्स है वो पहले वाले विद्युत फ्लक्स के समान ही होगा, विद्युत फ्लक्स का मान अपरिवर्तित रहेगा। अगले प्रश्न की ओर बढ़, नौवां प्रश्न देखिए कि दो चालक गोलों की त्रिज्याएँ ए व बी है, इन्हें समान पृष्ठ आवेश घनत्व से आवेशित करने पर इनकी सतह पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रताओं का अनुपात होगा। हमारे पास में दो गोले हैं, पहले गोले की जो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता है वो हम लिख रहे हैं के क्यू वन बट्टे में आर वन स्क्वेयर, दूसरे गोले की विद्युत क्षेत्र की तीव्रता के क्यू टू बट्टे में are to square. यहाँ पर हमें इन गोलों की जो रेडियस है वो ए और बी दे रखी है, तो मैंने आर वन are to की जगह ए और बी पुट कर दिया है। आवेश घनत्व दोनों का समान दे रखा है, आवेश घनत्व बराबर होता है, आवेश घनत्व सिग्मा बराबर होता है आवेश बट्टे में क्षेत्रफल, आवेश बट्टे में क्षेत्रफल होता है। तो यहाँ से आवेश के स्थान पर हम आवेश घनत्व इंटू क्षेत्रफल पुट कर सकते हैं। तो आवेश घनत्व सिग्मा और इस गोले का क्षेत्रफल हो जाएगा फोर पाई ए स्क्वायर। इसी प्रकार से आवेश घनत्व सिग्मा इस गोले का क्षेत्रफल हो जाएगा फोर पाई बी स्क्वायर। हमें इन गोलों पर उपस्थित जो विद्युत क्षेत्र की तीव्रताएँ हैं उनका अनुपात पूछा है, ई वन बट्टे में ई टू पूछा है। तो इसमें जब इसका भाग लगाएँगे तो यहाँ से हमारे पास में रह गया A square by B square और यहाँ से हमारे पास में रह गया है यहाँ से हमारे पास में रह गया है, देखिए ए स्क्वेयर सब कुछ कट जाएगा, यहाँ से भी ए स्क्वेयर से ए स्क्वेयर कैंसिल हो गया, फोर पाई के सिग्मा, तो यहाँ से हमारे पास में B square by B square, तो वैल्यू हमारे पास में एक अनुपात एक आ जाएगी। कुल मिलाकर इसका जो सॉल्यूशन है वो एक अनुपात एक होगा। दसवां क्वेश्चन देखिए, विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का मात्रक है, तो E बराबर होता है F बट्टे में Q, तो E का मात्रक वही होगा जो F बट्टे में Q का मात्रक होगा। F का मात्रक होता है न्यूटन, Q का मात्रक होता है कुलाम, तो न्यूटन प्रति कुलाम है विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का मात्रक होगा। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। ग्यारहवां क्वेश्चन हमें दे रखा है कि किसी प्रोटॉन पर उसके भार के बराबर विद्युत बल लगाने पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का मान क्या होगा। देखिए जो प्रोटॉन का भार होता है वो एम जी और उसके ऊपर हम बल लगा रहे हैं विद्युत बल Q into E। हमें इस E का मान पूछा है तो E बराबर हमारे पास में आ जाएगा एम जी बट्टे में Q। M का जो मान है वो है प्रोटॉन का द्रव्यमान जो कि one point six seven into ten the power minus twenty seven होता है। जी का मान होता है नाइन पॉइंट एट अपॉन यहाँ पर जो Q है वो है प्रोटॉन का आवेश जो कि एक पॉइंट छः गुणा दस की घात माइनस उन्नीस कुलाम होता है। यहाँ से जब हम इसको कैलकुलेट करेंगे तो देखिए हमें क्या मिलने वाला है। जब इसमें हम भाग लगाएंगे तो मैं 1.6 का यहाँ पर भाग लगा देता हूँ, पॉइंट हट जाएगा तो एक बार में चला गया 16 आ गया, फिर पॉइंट आ जाएगा, फिर सेवन, तो यहाँ से सेवन सत्तर, सत्तर के अंदर ये चार बार में चला जाएगा, सत्तर में ये चार बार में चला जाएगा। चार से पहले हमारे को एक जीरो और मिल जाएगा, भाग लगाएंगे तो फिर into ten the power minus seven into nine point eight. विद्यार्थी यहाँ पर इन आंसर को देखते हुए ऐसा लग रहा है कि जी का जो मान है वो इन्होंने दस लिया है। दस लेंगे तो हमारे पास में यहाँ से हमारे पास में दस की घात माइनस आठ आएगी, तो एक यहाँ दस लेंगे तो एक घात और कम हो जाएगी, one point zero four into ten the power minus seven newton प्रति कुलाम या वोल्ट प्रति मीटर आ जाएगा। तो इसका जो सॉल्यूशन है वो स पार्ट होगा।
बारहवां क्वेश्चन देखिए कि एक माइक्रोकुलाम का आवेश किसी विद्युत क्षेत्र में दस की घात माइनस दो न्यूटन का बल अनुभव करता है तो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता कितनी होगी? तो E बराबर होता है F बट्टे में Q। F की जो वैल्यू है वो हमें दे रखी है दस की घात माइनस दो और Q का मान हमें माइक्रोकुलाम दे रखा है, तो माइक्रो का मतलब हो गया दस की घात माइनस छः, तो यहाँ पर आ जाएगा हमारे पास में दस की घात चार न्यूटन प्रति कुलाम। वह ऑप्शन इसमें सही होगा। तेरहवां क्वेश्चन देख लीजिए कि एक चालक गोले पर माइनस पचास इलेक्ट्रॉन आवेश हैं तथा दूसरे गोले पर प्लस बीस इलेक्ट्रॉन आवेश हैं। यदि दोनों गोलों को स्पर्श कराकर अलग कर दिया जाए तो प्रत्येक पर आवेश होगा। तो देखिए जो दोनों पर जो आवेश हैं, इस तरीके से दो गोले हैं, दोनों पर जो आवेश हैं उनका योग हो जाएगा, तो माइनस में पचास ई प्लस में बीस ई, कुल मिलाकर माइनस में तीस ई होगा। अब जब दोनों को वापस एक दूसरे से अलग कर देंगे, दूर दूर कर देंगे, तो ये जो आवेश है वो आधा आधा हो जाएगा, माइनस में पंद्रह ई माइनस में पंद्रह ई रह जाएगा। देन प्रत्येक गोले पर हमें आवेश पूछा है तो माइनस में पंद्रह ई होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, हमें पूछा है कि प्लस सिग्मा पृष्ठ आवेश घनत्व वाली आवेशित परत के एक ओर से दूसरी ओर जाने पर विद्युत क्षेत्र में परिवर्तन होगा। देखिए इस क्वेश्चन को आप लोग समझ लीजिए कि हमें एक ऐसे परत दे रखी है, इसके ऊपर प्लस में सिग्मा पृष्ठीय आवेश घनत्व है, इसके इस ओर से हम इस ओर जाएं तो यहाँ पर देखिए विद्युत क्षेत्र की तीव्रता होती है सिग्मा अपॉन में एप्सिलॉन not. एक बार एक इस क्वेश्चन में आप देख लीजिए, आवेश घनत्व वाली तो सिग्मा अपॉन में टू एप्सिलॉन not विद्युत क्षेत्र की तीव्रता है, इस पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता है sigma upon two epsilon naught. इसकी डायरेक्शन है इस पृष्ठ से दूर की ओर, इससे भी पृष्ठ से दूर की ओर। तो जो कुल जो इधर इधर से हम यदि इधर जाएं तो जो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता है उसमें कितना परिवर्तन आएगा, इसको मैं कह दूं इधर हमारे पास में जो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता है इसको मैं ई वन, इसको मैं कह दूं ई टू, तो कुल जो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता में परिवर्तन है ई टू अंतिम में से प्रारंभ वाला घटा देंगे तो सिग्मा अपॉन में two epsilon naught minus minus plus हो जाएगा, सिग्मा अपॉन में two epsilon naught, sigma upon में एप्सिलॉन not आ जाएगा। तो एक तरफ से दूसरी तरफ यदि आप जाते हैं तो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता में जो परिवर्तन है वो सिग्मा अपॉन में एप्सिलॉन not के इक्वल होगा।
पंद्रहवां क्वेश्चन देखिए, विद्युत फ्लक्स की विमा है। तो देखिए विद्युत फ्लक्स को हम फाई से पुट करते हैं जो कि E vector dot A vector के इक्वल होता है। तो फाई की विमा वही होगी जो ई इंटू ए की विमा होगी, ई ए की विमा होगी। तो ई यहाँ पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता है जिसका फॉर्मूला होता है एफ अपॉन में क्यू। तो एफ अपॉन में क्यू इंटू ए की विमा फाई की विमा के इक्वल होगी। तो फाइनली देख लीजिए एफ की जो विमा है वो M one L one T minus two, आवेश की विमा A one T one, A की विमा एल टू, देन हमें क्या मिल जाएगा M one L three T minus three A minus one विमा प्राप्त हो जाएगी। आप यहाँ पर गौर करके यदि हम यहाँ पर देखें तो हमें ये पहला ऑप्शन दिखाई दे रहा है जो कि विद्युत फ्लक्स की विमा को बता रहा है। अब हम यहाँ पर, ये तो हमारे थे ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चंस, और इस पहले चैप्टर के अब हम देख लेते हैं अति लघुत्तरात्मक एक एक शब्दों वाले क्वेश्चंस। तो सबसे पहले आप देखिए सोलहवां जो क्वेश्चन है, सोलहवें क्वेश्चन का सॉल्यूशन देखिए, एक क्वांटम आवेश का मान लिखिए। तो देखिए आवेश का जो क्वांटा होता है वो इलेक्ट्रॉन के आवेश के बराबर होता है, और एक क्वांटम आवेश, एक क्वांटम आवेश इलेक्ट्रॉन के आवेश के बराबर होगा, इलेक्ट्रॉन के आवेश के परिमाण के बराबर होगा, एक पॉइंट छह गुणा दस की घात माइनस उन्नीस कूलाम के इक्वल होगा। फिर हमें सत्तरवें क्वेश्चन के अंदर पूछा है कि एक कूलाम आवेश में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं। इसमें हमें पूछा गया है क्यू का मान हमें दिया है एक कूलाम, इलेक्ट्रॉनों की संख्या पूछी है। विद्यार्थियों आवेश के क्वांटीकरण से हम जानते हैं क्यू बराबर होता है एन ई, तो यहाँ से एन बराबर आ गया है क्यू बट्टे में ई। क्यू का जो मान है वो एक, ई का जो मान है वो है एक पॉइंट छः गुणा दस की घात माइनस उन्नीस, देन एन बराबर हमें क्या मिल रहा है एक बट्टे में एक पॉइंट छः गुणा दस की घात माइनस उन्नीस, जब बट्टे से ऊपर जाएगा तो प्लस में उन्नीस, मैं यहाँ पर प्लस में अट्ठारह लिख देता हूँ, दस यहाँ पर लिख देता हूँ, पॉइंट यहाँ से हटाएंगे तो सौ आ जाएगा, six point two five into ten the power eighteen. तो एक कूलाम आवेश में इलेक्ट्रॉनों की संख्या छः पॉइंट दो पाँच गुणा दस की घात अट्ठारह होती है। फिर हम बात करते हैं अठारहवें क्वेश्चन की, तो आवेश का सीजीएस पद्धति में मात्रक होता है, तो आवेश का सीजीएस पद्धति में मात्रक होता है स्टेट कुलाम। स्टेट कुलाम इसका मात्रक होता है। एक कुलाम बराबर तीन गुणा दस की घात नौ स्टेट कुलाम आवेश होता है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। बिंदु आवेश के कारण से विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का सूत्र लिखिए। बिंदु आवेश के कारण से विद्युत क्षेत्र की तीव्रता होती है E बराबर one upon four pi epsilon naught Q बट्टे में आर स्क्वायर. बीसवें क्वेश्चन में हमें पूछा है एप्सिलॉन नोट का मान क्या होता है, तो देखिए एप्सिलॉन नोट का मान होता है आठ पॉइंट आठ पाँच चार गुणा दस की घात माइनस बारह कूलाम स्क्वायर प्रति न्यूटन इंटू मीटर स्क्वायर। मात्रक लगाना ना भूलें। इक्कीसवां क्वेश्चन देखिए, विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण का मात्रक और विमा लिखिए। मैं पहले आपको विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण का सूत्र बता देता हूं। P बराबर होता है Q into में टू ए, तो P का मात्रक क्या होगा? P का मात्रक वही होगा जो Q into two ए का मात्रक, तो coulomb into metre, coulomb into metre इसका मात्रक है। फिर हम बात करते हैं P की विमा की, तो P की विमा वही होगी जो Q into two ए की विमा है। तो Q यहाँ पर A one T one, A one T one और टू ए यहाँ पर दूरी है जिसकी विमा हो गई है एल वन, तो L one A one T one इसकी विमा होगी। बाईसवें क्वेश्चन देखिए, किसी विद्युत द्विध्रुव के अक्ष एवं निरक्ष पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रताओं में क्या संबंध होता है? तो देखिए विद्युत क्षेत्र की तीव्रता अक्ष पर तो होती है के टू पी अपॉन में आर क्यूब, और निरक्ष पर होती है के पी अपॉन में आर क्यूब. तो जो यदि हम इसको डिवाइड करें, निरक्ष वाली जो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता है उसके अंदर इसका भाग लगाएं तो अक्ष वाली जो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता है उसकी आधी होती है। तो निरक्ष पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता अक्ष पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता की आधी होती है। ये था बाईसवें क्वेश्चन का सॉल्यूशन। फिर देखिए तेईसवें क्वेश्चन का सॉल्यूशन, आवेश की उपस्थिति व ध्रुवता का पता लगाने वाले उपकरण का नाम बताइए। तो स्वर्ण पत्थर विद्युतदर्शी, स्वर्ण पत्थर विद्युतदर्शी की सहायता से हम आवेश की उपस्थिति तथा उसकी ध्रुवता का पता लगा सकते हैं। आवेश का सबसे बड़ा मात्रक क्या होता है? तो आवेश का सबसे बड़ा मात्रक होता है फेराडे, और एक जो फेराडे है वो बराबर होता है छियानवे हजार पाँच सौ कूलाम के। अगला क्वेश्चन देखिए, डिबाई किस भौतिक राशि का मात्रक है? तो ये विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण का मात्रक है। विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण का मात्रक है। अगले क्वेश्चन की ओर हम बढ़ते हैं। छब्बीसवें क्वेश्चन देखिए, उस प्रयोग का नाम लिखिए जिससे विद्युत आवेश की क्वांटम प्रकृति की स्थापना हुई। तो मिलिकन के तेल बिंदुक प्रयोग से, मिलिकन तेल बिंदुक प्रयोग से, मिलिकन तेल बिंदुक प्रयोग से विद्युत आवेश की क्वांटम प्रकृति की स्थापना हुई थी। फिर अब देखिए सत्ताईसवां क्वेश्चन। सत्ताईसवें क्वेश्चन में हमें कहा गया है कि दो बिंदु आवेशों Q1 व Q2 के लिए Q1 Q2 less than zero है तो दोनों आवेशों के मध्य लगने वाले बल की प्रकृति क्या होगी। कि यदि दो आवेशों का गुणा जीरो से छोटा है, देखिए सत्ताईसवें क्वेश्चन का सॉल्यूशन देखेंगे, Q1 Q2 less than zero, इसका मतलब क्या है, Q1 या Q1 व Q2 दोनों में से, दोनों में से एक धनात्मक, एक धनात्मक व एक ऋणात्मक आवेश है। और जब एक धनात्मक है दूसरा ऋणात्मक है तो इनके मध्य बल की जो प्रकृति है वो आकर्षण प्रकृति होगी, बल आकर्षण प्रकृति का होगा। फिर देखिए अट्ठाईसवां क्वेश्चन, अट्ठाईसवें क्वेश्चन के अंदर हमें कहा गया है निर्वात की विद्युतशीलता की विमा लिखिए। मैं आपको निर्वात की विद्युतशीलता का मात्रक बताता हूं, कूलाम स्क्वायर प्रति न्यूटन इंटू मीटर स्क्वायर। इसके अकॉर्डिंग ही एप्सिलॉन not की विमा मैं आपको बताता हूं। कूलाम आवेश का मात्रक होता है जिसकी विमा ए वन टी वन होती है, स्क्वायर कर देंगे। न्यूटन बल का मात्रक है, इसकी विमा M one L one T minus two होती है।
मीटर स्क्वायर, जिसकी विमा एल टू हो जाएगी। तो फाइनली एप्सिलॉन नोट की जो विमा है वो क्या हो जाएगी, M minus one L minus three T four A two, ये एप्सिलॉन नोट की विमा होगी। उनतीसवें क्वेश्चन की ओर चलते हैं। तांबे का परावैद्युतांक कितना होता है? तो तांबे का जो परावैद्युतांक होता है, क्योंकि एक चालक है और चालकों का परावैद्युतांक अनंत होता है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। हमें कहा गया है नाइट्रोजन के नाभिक पर आवेश की गणना कीजिए। तीसवां क्वेश्चन देखिए कि नाइट्रोजन के नाभिक पर कितना आवेश है। तो हम ये जानते हैं कि नाइट्रोजन के नाभिक के अंदर सात प्रोटॉन होते हैं और सात ही न्यूट्रॉन होते हैं। तो जो भी आवेश होगा वो प्रोटॉनों का आवेश होगा, क्योंकि न्यूट्रॉन विद्युत उदासीन होते हैं। एक प्रोटॉन का आवेश एक पॉइंट छह गुणा दस की घात माइनस उन्नीस कुलाम, सात प्रोटॉन होते हैं तो उनका आवेश हो जाएगा ग्यारह पॉइंट दो गुणा दस की घात माइनस उन्नीस कुलाम। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। ये तो था तीसवें क्वेश्चन का सॉल्यूशन। इकतीसवें क्वेश्चन का सॉल्यूशन देखिए, विद्युत क्षेत्र का उदासीन बिंदु से क्या तात्पर्य है? तो उदासीन बिंदु का मतलब है कि ऐसा बिंदु जहां पर कुल विद्युत क्षेत्र की तीव्रता शून्य हो, उदासीन बिंदु कहलाता है। ऐसा बिंदु जहां पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता, जहां पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता शून्य हो, शून्य हो, उदासीन बिंदु कहलाता है। उदासीन बिंदु कहलाता है। बत्तीसवें क्वेश्चन को देखिए, स्थिर आवेश के चारों ओर उत्पन्न क्षेत्र का नाम बताइए। देखिए, स्थिर आवेश विद्युत क्षेत्र उत्पन्न करता है, गतिशील आवेश विद्युत क्षेत्र के साथ में चुंबकीय क्षेत्र भी उत्पन्न करता है, और जब आवेश त्वरित गति करता है तो विद्युत क्षेत्र के साथ में चुंबकीय क्षेत्र और विद्युत चुंबकीय तरंगों का भी उत्सर्जन करता है। तैंतीसवां क्वेश्चन देखिए, किसी निकाय में प्लस तीन कुलाम, माइनस सात कुलाम, माइनस ग्यारह कुलाम, माइनस उन्नीस कुलाम, प्लस इक्कीस कुलाम आवेश हो तो निकाय का कुल आवेश कितना होगा? तो किसी निकाय के अंदर हमें इस तरीके से आवेश दे रखे हैं, तीन कुलाम माइनस में सात कुलाम माइनस में ग्यारह कुलाम माइनस में उन्नीस कुलाम और प्लस में इक्कीस कुलाम। तो कुल आवेश क्या हो जाएगा, इनका सबका जोड़ कर लेंगे तो प्लस में तीन माइनस में सात माइनस में ग्यारह माइनस में उन्नीस प्लस में इक्कीस। तो यहाँ से आप देखेंगे प्लस में तो हो गए हैं चौबीस कुलाम और माइनस में हो जाएंगे हमारे पास में सैंतीस कुलाम। एक बार फिर से आप टोटल देख लीजिए, माइनस का सैंतीस कुलाम। देन क्यू की जो वैल्यू है वो आ गई है माइनस में तेरह कुलाम। हमें कुल आवेश पूछा है। चौंतीसवां क्वेश्चन देखिए कि विद्युत द्विध्रुव के कारण से अक्ष या निरक्ष पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता तथा प्रेक्षण बिंदु की विद्युत द्विध्रुव से दूरी पर निर्भरता बताइए। तो देखिए अक्ष पर जो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता है वो होती है के टू पी अपॉन में आर क्यूब। निरक्ष पर जो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता है वो होती है के पी अपॉन में आर क्यूब। तो दूरी के साथ में दोनों ही सूत्रों में जो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता है वो घन के व्युत्क्रमानुपाती होती है, दूरी के घन के व्युत्क्रमानुपाती होती है। ये इन दोनों की निर्भरता है। इस तरीके से ई और आर के मध्य ग्राफ हमें प्राप्त होता है। अगला क्वेश्चन देखिए कि एक समरूप आवेशित चालक गोले के कारण विद्युत क्षेत्र की तीव्रता किन स्थितियों पर शून्य होती है। क्वेश्चन को समझ लीजिए। पैंतीसवें क्वेश्चन के अंदर हमें कहा गया है कि समावेशित चालक गोला है और किन स्थितियों में जो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता है वो शून्य हो सकती है। तो एक तो देखिए पहली जो स्थिति है वो तो है गोले के अंदर चालक गोला है और चालक गोले के अंदर है सदैव विद्युत क्षेत्र की तीव्रता शून्य होती है। दूसरी है अनंत पर, क्योंकि आर का मान जब आप अनंत रखेंगे, क्योंकि विद्युत क्षेत्र की तीव्रता गोले के बाहर होती है के क्यू अपॉन में आर स्क्वायर, आर का मान जब अनंत पुट कर देंगे तो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता शून्य प्राप्त हो जाएगी। अगला क्वेश्चन देखिए कि समरूप आवेशित अचालक परत के कारण विद्युत क्षेत्र की तीव्रता को दूरी के साथ में आलेखित कीजिए। हमारे पास में अचालक परत है, समावेशित परत है, तो उसके कारण से जो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता होती है वो सिग्मा अपॉन में टू एप्सिलॉन नोट होती है। यदि इसको मैं वेक्टर के रूप में लिखूं तो ये आर केप यहाँ पर आ जाएगा, लेकिन आर की घात जीरो के समानुपाती होती है, अर्थात विद्युत क्षेत्र की तीव्रता दूरी पर डिपेंड नहीं करती। दोनों के बीच में यदि आप ग्राफ खींचें तो इस टाइप का ग्राफ हमें प्राप्त होने वाला है। दूरी के साथ में विद्युत क्षेत्र की तीव्रता में कोई बदलाव, कोई परिवर्तन नहीं आता है। अगला क्वेश्चन देखिए, सैंतीसवें क्वेश्चन को देखेंगे कि विद्युत फ्लक्स को परिभाषित कीजिए तथा बताइए कि यह सदिश राशि है या अदिश राशि है। अब की बार हमें इसकी डेफिनेशन पुट करनी है। विद्युत फ्लक्स की डेफिनेशन हम यहाँ पर पुट कर रहे हैं कि विद्युत क्षेत्र के लंबवत रखे पृष्ठ में से गुजरने वाली विद्युत क्षेत्र रेखाओं की संख्या को हम विद्युत फ्लक्स कहते हैं और विद्यार्थियों यह एक अदिश राशि होती है। चलिए मैं डेफिनेशन यहाँ पर पुट कर देता हूँ। विद्युत क्षेत्र के लंबवत रखे पृष्ठ में से रखे पृष्ठ से गुजरने वाली विद्युत क्षेत्र रेखाओं की संख्या को रेखाओं की संख्या को विद्युत फ्लक्स कहते हैं। विद्युत फ्लक्स कहते हैं। फाई बराबर होता है E vector dot A vector. तो ये दो सदिशों का अदिश गुणनफल होता है, तत्पश्चात यह एक अदिश राशि होती है। तो ये कैसी राशि है? फाई एक अदिश राशि होती है। अगले क्वेश्चन को देख लीजिए कि 12 सेंटीमीटर वाले ठोस गोलीय पृष्ठ पर चालक के पृष्ठ पर एक पॉइंट छह गुणा दस की घात माइनस उन्नीस कूलाम आवेश एक समान रूप से वितरित है, तो चालक गोले के अंदर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात कीजिए। अड़तीसवां क्वेश्चन देख लीजिए कि हमारे पास में एक गोला है और उस गोले के ऊपर एक समान रूप से आवेश वितरित है। तो हमें ये पूछा है कि इस गोले के अंदर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता कितनी होती है। हम ये जानते हैं कि चालक के अंदर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता शून्य होती है, चाहे उसके पृष्ठ पर कितना भी आवेश क्यों ना हो। तो चालक के अंदर जो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता है वो शून्य होती है। उनचालीसवें क्वेश्चन में देखिए, विद्युत क्षेत्र रेखाओं के कोई दो गुण लिखिए। तो उनचालीसवें क्वेश्चन का सॉल्यूशन है, विद्युत क्षेत्र रेखाओं की दो प्रॉपर्टी हमें लिखनी है कि देखिए, विद्युत क्षेत्र रेखा के किसी बिंदु पर खींची गई स्पर्श रेखा उस बिंदु पर विद्युत क्षेत्र की दिशा को व्यक्त करती है। दो विद्युत क्षेत्र रेखाएँ कभी भी एक दूसरे को प्रतिच्छेद नहीं करती। विद्युत क्षेत्र रेखाएँ धनावेश से बाहर निकलती है, ऋणावेश में प्रवेश करती है। मैं कोई से दो गुण लिख देता हूं कि विद्युत क्षेत्र रेखा के किसी बिंदु पर, रेखा के किसी बिंदु पर खींची गई स्पर्श रेखा, खींची गई स्पर्श रेखा उस बिंदु पर, उस बिंदु पर विद्युत क्षेत्र की दिशा को बताती है, दिशा को व्यक्त करती है। दूसरी प्रॉपर्टी क्या है? दो विद्युत क्षेत्र रेखाएँ, दो विद्युत क्षेत्र रेखाएँ कभी भी एक दूसरे को प्रतिच्छेद नहीं करती, कभी भी एक दूसरे को प्रतिच्छेद नहीं करती है, कभी भी एक दूसरे को प्रतिच्छेद नहीं करती है। चालीसवां क्वेश्चन देखिए कि हमें दे रखा है 200 आई के प्लस तीन सौ जे के वोल्ट प्रति मीटर तीव्रता के समस्त विद्युत क्षेत्र में पाँच गुणा दस की घात माइनस तीन जे के मीटर स्क्वायर का क्षेत्रफल रखा है, तो इस क्षेत्रफल से निर्गत विद्युत फ्लक्स का मान क्या होगा? हमें ये ई का मान दे रखा है, ये ए का मान दे रखा है, फाई का मान पूछा है। फाई बराबर होता है E vector dot A vector. E का मान हमारे पास में है 200 आई के प्लस तीन सौ जे के, डॉट प्रोडक्ट होगा इसका पाँच गुणा दस की घात माइनस तीन जे केप के साथ में। यहाँ से आप देखेंगे आई केप और जे केप का जो डॉट प्रोडक्ट है वो जीरो हो जाएगा, जे केप का जे केप के साथ में डॉट प्रोडक्ट वन हो जाएगा, तो इन दोनों का जे डॉट प्रोडक्ट तो हो जाएगा जीरो, इन दोनों का डॉट प्रोडक्ट हो जाएगा एक, तो तीन सौ गुणा पाँच गुणा में दस की घात माइनस तीन J cap dot J cap वाला पद यहाँ पर रहेगा, बाकी का जीरो हो जाएगा। तो ये आ गया हमारे पास में पंद्रह सौ गुणा दस की घात माइनस तीन न्यूटन इंटू मीटर स्क्वायर प्रति कुलाम। इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ एक पॉइंट पाँच न्यूटन इंटू मीटर स्क्वायर प्रति कुलाम, या वोल्ट इंटू मीटर भी इसका मात्रक पुट कर सकते हैं। देखिए इकतालीसवें क्वेश्चन में हमें क्या कहा गया है कि आवेशित चालक के इकाई क्षेत्रफल पर लगने वाले बल का सूत्र लिखिए तथा इसकी दिशा भी बताइए। इकतालीसवां क्वेश्चन देख लीजिए, आवेशित चालक के इकाई क्षेत्रफल पर लगने वाले बल का सूत्र लिखिए तथा इसकी दिशा भी बताइए। तो देखिए किसी आवेशित चालक के एकांक क्षेत्रफल पर लगने वाले बल को हम sigma square upon two epsilon naught से पुट कर सकते हैं और इसकी जो डायरेक्शन है वो चालक के पृष्ठ के लंबवत।
चालक के पृष्ठ के लंबवत होती है, पृष्ठ के लंबवत इस बल की डायरेक्शन होती है। अगला क्वेश्चन देखिए, गाउसी प्रमेय का सूत्र लिखिए। हमें केवल गाउसी प्रमेय का सूत्र पूछा है। गाउसी प्रमेय हमें ये कहती है कि किसी बंद पृष्ठ से संबंधित विद्युत फ्लक्स का मान बंद पृष्ठ में उपस्थित कुल आवेशों का एक बटा एप्सिलॉन नोट गुणा होता है। तो विद्युत फ्लक्स का मान बंद पृष्ठ में उपस्थित कुल आवेशों का एक बट्टा एप्सिलॉन नोट गुणा होता है, ये गाउसी प्रमेय हमें कहती है। फिर देखिए अगला क्वेश्चन, तैंतालीसवां क्वेश्चन देखेंगे कि आवेशित अचालक परत के कारण विद्युत क्षेत्र की प्रेक्षण बिंदु की दूरी पर निर्भरता का आलेख खींचिए। देखिए हमने इससे पहले इसी टाइप का एक प्रश्न देख लिया है, आलेख हमें खींचना है, वही क्वेश्चन फिर से दोहरा रहा है, आवेशित अचालक परत की वजह से है। तो देखिए ग्राफ आप देखेंगे इस तरीके का ग्राफ हमें प्राप्त होने वाला है अचालक परत के कारण से। तो एक तरफ ई, एक तरफ आर, अचालक परत के कारण से जो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता होती है वो सिग्मा अपॉन में टू एप्सिलॉन नोट, जो कि दूरी पर निर्भर नहीं करती, दूरी की जीरो घात के समानुपाती होती है। तो ये है तैंतालीसवें क्वेश्चन का सॉल्यूशन। फिर हमें देखिए क्या कहा गया है चौवालीसवें क्वेश्चन में कि एक अनंत विस्तार की अचालक परत के एक सेंटीमीटर स्क्वायर क्षेत्रफल में 17.7 माइक्रोकूलम आवेश है, तो आवेश परत के निकट विद्युत क्षेत्र की गणना कीजिए। हमें जो क्षेत्रफल दे रखा है वो एक सेंटीमीटर स्क्वायर मतलब दस की घात माइनस चार मीटर स्क्वायर दे रखा है। आवेश हमें दे रखा है 17.7 माइक्रोकूलम मतलब 17.7 गुणा दस की घात माइनस छः कूलाम। परत के निकट विद्युत क्षेत्र की तीव्रता पूछी है। तो देखिए परत के निकट विद्युत क्षेत्र की तीव्रता हमारे पास में होती है सिग्मा अपॉन में टू एप्सिलॉन नोट, और सिग्मा बराबर होता है क्यू अपॉन में ए, क्यू अपॉन में ए, तो टू ए एप्सिलॉन नोट आ जाएगा हमारे पास में। तो ई का मान कितना है, क्यू का मान कितना है, सत्रह पॉइंट सात गुणा दस की घात माइनस छः बट्टे में दो, ए का मान है दस की घात माइनस चार, एप्सिलॉन नोट का मान हमारे पास में है आठ पॉइंट आठ पाँच चार गुणा दस की घात माइनस बारह। तो देखिए जब इस दो को इससे गुणा करेंगे तो ये सत्रह पॉइंट सात के समथिंग आ जाएगा। ई का मान हमारे पास में दस की घात माइनस में हो गया यहाँ पर सोलह, बट्टे से ऊपर जाएगी तो प्लस में सोलह, और कुल मिलाकर हमारे पास में दस की घात प्लस में दस रह जाएगा न्यूटन।
न्यूटन प्रति कूलाम। ये हमारे पास में विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का मान आ गया है, सूत्र आ गया है। फिर हम आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। देखिए कि एक अपरिमित विस्तार के लिए सीधे तार पर रेखीय आवेश घनत्व है दो माइक्रोकुलाम प्रति मीटर है। लेमड़ा बराबर हमें दे रखा है दो माइक्रोकुलाम प्रति मीटर। देखिए इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं, दो गुणा दस की घात माइनस छः कुलाम प्रति मीटर। और रेखीय आवेश से वायु में 200 मीटर की दूरी पर विद्युत क्षेत्र की गणना पूछी है। आर बराबर हमें दे रखा है 200 मीटर, तो ई बराबर होता है के टू लेमड़ा अपॉन में आर. के का मान होता है नौ गुणा दस की घात नौ, लेमड़ा का मान हमें दे रखा है दो गुणा दस की घात माइनस छः, आर का मान हमें 200 मीटर दे रखा है। दो से एक दो कैंसिल हो गया। यहां से हमारे पास में क्या आ गया, नौ को दो से गुणा करेंगे तो अट्ठारह गुणा दस की घात हमारे पास में रह गई है, बट ऊपर तीन रह गई है, नीचे दो रह गई है। तो कुल मिलाकर हमारे पास में आ गया ई बराबर 180 न्यूटन प्रति कूलाम। देखिए अगले क्वेश्चन में हमें क्या कहा गया है कि एक सिक्के से कितने इलेक्ट्रॉन निकाल लिए जाएं कि उस पर दस की घात माइनस सात कूलाम का आवेश आ जाए। तो जब हम इलेक्ट्रॉन वहां से निकालेंगे तो वहां पर धनावेश की अधिकता हो जाएगी। वैसे एक्चुअल में ये दस की घात माइनस सात कूलाम के बजाय प्लस में होना जो भी है, क्वेश्चन में थोड़ी सी कमी लग रही है मुझे। कितने इलेक्ट्रॉन निकाल लिए जाएं कि उस पर दस की घात माइनस सात कूलाम का आवेश आ जाए। तो देखिए यहाँ पर ये प्लस में ही दे रखा है, क्वेश्चन में कोई कमी नहीं है, प्लस में ही दस की घात माइनस सात कूलाम आवेश दे रखा है। तो क्यू का मान हमें दे रखा है दस की घात माइनस सात कूलाम, एन का मान हमें पूछा है तो एन बराबर क्यू बट्टे में ई हो जाएगा। तो एन क्यू का मान है दस की घात माइनस सात, ई का मान है एक पॉइंट छः गुणा दस की घात माइनस उन्नीस, यहाँ से पॉइंट हटाएंगे तो एक जीरो लगा देंगे, दस की घात माइनस सात पहले से पड़ा है, प्लस में उन्नीस आ गया, तो यहाँ पर हमारे पास में प्लस में बारह, प्लस में बारह को हम कर देते हैं यहाँ पर ग्यारह, क्योंकि मैंने एक जीरो यहाँ पर लगा दिया है। क्लियर। अब जब यहाँ से हम कैलकुलेट करेंगे तो देखिए छः बार में फिर छः पॉइंट दो पाँच यही आने वाला है, गुणा दस की घात ग्यारह, ये हमारे पास में इलेक्ट्रॉनों की संख्या आ जाएगी। फिर उसके पश्चात आप देखिए अगला क्वेश्चन और इस सीरीज का अंतिम क्वेश्चन विद्यार्थियों, बने रहिए आप हमारे साथ में अगले सीरीज के लिए भी, अगले चैप्टर के प्रश्न पत्रों के संकलन के लिए भी। हम आपको बता दें कि हम सभी चैप्टर्स के अति महत्वपूर्ण न्यूमेरिकल, ऑब्जेक्टिव टाइप और शॉर्ट आंसर टाइप की सीरीज आपके लिए लेकर आ रहे हैं। तो ये पहले चैप्टर की सीरीज थी। और विद्यार्थियों, अपने क्लासमेट्स के साथ में, फ्रेंड्स के साथ में इस सीरीज को, इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें ताकि सभी स्टूडेंट्स को अधिक से अधिक लाभ प्राप्त हो सके। अंतिम प्रश्न प्रश्न की ओर चलते हैं। सैंतालीसवें क्वेश्चन देखिए, हमें एक विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण दे रखा है, पी की वैल्यू दे रखी है चार गुणा दस की घात माइनस नौ कुलाम इंटू मीटर। आघूर्ण का कोई विद्युत द्विध्रुव है पाँच गुणा दस की घात चार न्यूटन प्रति कुलाम परिमाण के किसी एक समान विद्युत क्षेत्र की दिशा से तीस डिग्री के कोण पर रखा गया है। तो विद्युत द्विध्रुव पर कार्यरत बल आघूर्ण की वैल्यू ज्ञात कीजिए। टो बराबर होता है P E sine theta. P का मान हमें चार गुणा दस की घात माइनस नौ, ई का मान हमें पाँच गुणा दस की घात चार और साइन तीस डिग्री, चार गुणा पाँच गुणा दस की घात माइनस पाँच, साइन तीस डिग्री का मान होता है एक बट्टा दो, दो यहाँ से कैंसिल हो गया, तो दस गुणा दस की घात माइनस पाँच, इसे हम दस की घात माइनस चार न्यूटन इंटू मीटर भी पुट कर सकते हैं। तो ये थी विद्यार्थियों हमारे पहले चैप्टर के महत्वपूर्ण प्रश्नों का संकलन सीरीज। आप हमारे साथ में यूं ही बने रहिए। अगली सीरीज, अगले चैप्टर के महत्वपूर्ण प्रश्नों के साथ हम फिर से लौटेंगे। आज की इस वीडियो में इतना ही। धन्यवाद दोस्तों।